So welcome to Tarun IAS. जैसा कि हम लोग डेली दैनिक करंट अफेयर के आधार पर हम MCQ लेकर आते हैं, ये पांच सबसे महत्वपूर्ण MCQ होते हैं जो आपके प्रीलिम्स के लिए एक बूस्टर की तरह काम आएगा। तो ये डेली न्यूज़पेपर के बेस के आधार पर होता है। इनमें से आपके कुछ MCQ आपके प्रीलिम्स के भी क्वेश्चन होते हैं जो ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं आपके एग्जाम में। तो चलिए शुरू करते हैं, क्योंकि समय बहुत ही मूल्यवान है। तो इन पांचों पर हम डिस्कस करते हैं कि ये क्या है, और साथ-साथ में आप भी इसे मन में सॉल्व कीजिए, है ना। और जो प्रश्न है वो कमेंट बॉक्स में आप जरूर पूछे और उसका जवाब दे, है ना। तो अगर आपको अच्छा लगे तो आप कमेंट भी करें, आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, आपकी मर्जी है, और लाइक करना चाहते हैं तो लाइक भी कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला जो प्रश्न है आपका, ये पहला प्रश्न आज के जो आप न्यूज जब देखेंगे द हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस का, तो उसमें रासायनिक उर्वरक से संबंधित बात की गई है। उसमें जो भारत सरकार, जो केंद्र सरकार है, उर्वरक पर सब्सिडी को दोगुना कर दिया और ये पहली बार ऐसा हुआ है। तो आपको पता होगा कि जो prelims 2020 के जब आप प्रश्न को देखेंगे तो वहां पर उर्वरक से संबंधित बहुत सारे चीजों पर चर्चा की गई है। तो ये देखिए आपका जो पहला प्रश्न ये कहता है कि भारत में रासायनिक उर्वरक के संदर्भ में निम्नलिखित में कथनों पर विचार करें। तीन कथन दिए गए हैं, चार विकल्प दिए गए हैं और प्रश्न कह रहा है कि इनमें से कौन सा कथन आपका क्या है, सत्य है, है ना। तो इसको हम समझते हैं। रासायनिक उर्वरक के बारे में बात की गई है। उर्वरक दो प्रकार से होता है, एक कृत्रिम और दूसरी, एक पहला प्राकृतिक और दूसरा रासायनिक। रासायनिक उर्वरक में पहला स्टेटमेंट कहता है कि वर्तमान में रासायनिक उर्वरक का खुदरा मूल्य बाजार संचालित है और सरकार द्वारा प्रशासित नहीं करते। हमने कहा कि आपको शुरुआती में कहा कि जब भारत सरकार सब्सिडी दुगना कर रही है, उसके प्राइस के मूल्य में ऑफ कोर्स क्या कर रही है, प्रशासित प्रशासित करेगी। तभी तो अगर इस सरकार को कोई फर्क ही नहीं पड़ता भाई कि नाइट्रोजन, यूरिया, फॉस्फेट इसका मूल्य वृद्धि हो, क्योंकि आप सबको पता होगा कि भाई ये जो फॉस आपको खास करके जो उर्वरक हैं वो भारत के इसेंशियल कमोडिटी एक्ट के तहत आता है, उसमें उसको संदर्भित किया गया, उसमें उसे रखा गया है, तो सरकार इसको प्रशासित करेगी। अर्थात पहला स्टेटमेंट आपका गलत है और पहला स्टेटमेंट के अनुसार से ए भी गलत है और डी गलत हो गया। अब आपके पास दो विकल्प हैं केबीसी के आधार पर। दूसरी, अमोनिया, अमोनिया जो कि यूरिया का एक इनपुट है, प्राकृतिक गैस से उत्पन्न होता है। जब आप देखेंगे, आप जब पढ़ेंगे डिटेल से आप इसके बारे में, तो आपको ये बात पता होगा कि जो अमोनिया है वो आपको यूरिया का एक इनपुट है और सत्य में ये प्राकृतिक गैस से ही प्राप्त किया जाता है।
है ना। सेकंड स्टेटमेंट आपका सही। सल्फर जो फॉस्फोरिक एसिड उर्वरक के लिए एक कच्चा माल है जो तेल रिफाइनिंग के उत्पाद, तो सेकंड और थर्ड इसके सही आंसर है बीज। थोड़ा सा और भी अगर इसके बारे में जानकारी चाहते हैं तो हम इसको इसको व्याख्या को हम पूर्णतः रूप से देख सकते हैं। इसमें कहा गया है कि अमोनिया का उपयोग विन विन नाइट्रोजन युक्त उर्वरक के लिए किया जाता है। अमोनिया नाइट्रेट हुआ, urea ammonia, phosphate ammonia sulphate हुआ, इन सभी के लिए प्रयोग किया जाता है। और एक चीज और भी कभी-कभी प्रश्न पूछता है कि हैबर विधि के द्वारा, किस विधि के द्वारा? हैबर विधि के द्वारा अमोनिया प्राप्त किया जाता है, जिसमें नाइट्रोजन और हाइड्रोजन का एक is to three, one is to three के रेशियो के अनुपात में मिलाया जाता है और हाइड्रोजन प्राकृतिक गैस मीथेन हुआ, इसे तोड़कर इससे प्रदान किया जाता है। तो दूसरा विकल्प आपका सही हुआ। उसी प्रकार से आपको पता है कि भाई 2019 में सरकार के राज्यसभा में ये भी कहा था, जहां तक यूरिया की कीमतों में बाजार से जोड़ने का सवाल है कि यूरिया जो है एमआरपी सरकार द्वारा वैधानिक रूप से तय की जाएगी। फॉस्फोटिक, पोटेशिक, ये सभी उर्वरक जो है इसके तहत आएगा। तो आपका प्रथम कथन तो सत्य नहीं है। सल्फर को तेल रिफाइनरी के उप उत्पादक के रूप में प्राप्त किया जाता है और अधिकांश सल्फर सल्फ्यूरिक एसिड H2SO4 से परिवर्तन करके इसका उपयोग किया जाता है। तो इसके अनुसार से आपका सही विकल्प आप यहां पर देख सकते हैं, है ना। चलिए दूसरा प्रश्न को हम देखते हैं। दूसरा प्रश्न ये कहता है, ध्यान से समझने वाली बात है, आपको पता होगा कि जम्मू कश्मीर की एक जनजाति है, जम्मू कश्मीर के एक समुदाय है, है ना, जिसे आप पहाड़ी समुदाय कहते हैं, उसको भारत केंद्र सरकार ने, या आप कह सकते हैं कि राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के द्वारा इसको ऐड किया गया। तो इसको लेकर ये चर्चा है। तो ये भी आपका प्रीलिम्स का ही क्वेश्चन है। कहता है कि राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के संविधान के 89 संशोधन अधिनियम के माध्यम से स्थापित एक न्याय। ये बात सत्य है आपका। आप अगर इससे रिलेटेड आप डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो आप करंट अफेयर को जरूर देखें, आई बटन को प्रेस करें, वहां पर करंट अफेयर में इन सभी चीजों को और भी हम लोगों ने डिटेल से डिस्कस किया है। एनसीएसटी अध्यक्ष के पास केंद्रीय कैबिनेट मंत्री के पद होता है। तो ये आपका सेकंड है, दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, यहां पर आप देखेंगे कि दोनों स्टेटमेंट आपका सही है, अर्थात C is a right answer, इसके C is a right answer. चलिए इसके बारे में थोड़ी सी डिटेल से जान लेते हैं। आपको पता होगा कि 2003 में भारत के संविधान का संशोधन हुआ और उस संशोधन जो था 89th संशोधन था। उस संशोधन अधिनियम के तहत भारत के संविधान में आर्टिकल 338 में उस संशोधन किया गया और एक नया अनुच्छेद को जोड़ा गया जिसे आप 338 का ए कहते हैं। और उस अनुच्छेद के तहत जो है राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग का गठन किया गया या स्थापना किया गया और उसके अनुसार से उसको एक संवैधानिक निकाय के तौर पर उसे घोषित कर दिया गया। राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग और राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग जो है 19 फरवरी 2004 को स्वतंत्र आयोग के रूप में स्थापित किया गया था, जो कि राष्ट्रीय अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति आयोग का जगह ले ली। बाद में इसको कॉन्स्टिट्यूशनल के तौर पर बना दिया है। तो इन सभी चीजों को मद्देनजर रखते हुए इसका सही उत्तर आपका सी था।
सी सही उत्तर था। तीसरा जो प्रश्न है जिसके बारे में हम चर्चा कर सकते हैं कि आपको पता होगा कि हरित आयकर पहल की शुरुआत की गई भारत देश के अंदर में। प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस विभाग मंत्रालय में हरित आयकर की शुरुआत की गई? चार ऑप्शन दिए गए हैं, नाम से ही पता चला हरित आयकर है तो जाहिर सी बात है कि आयकर विभाग के द्वारा ही किया गया, तो इसका सही उत्तर आपका बी होना चाहिए, आयकर विभाग के द्वारा। आयकर विभाग ने ऐसा कहा है, आपको पता होना चाहिए कि हमारे जितने भी क्षेत्र हैं, कार्यालय हैं, उन सभी क्षेत्र में आयकर विभाग जो है अब उस एरिया को हरित करेगा, पेड़ पौधे लगाएगा। इस पहल तह के तहत आयकर विभाग भवनों और अन्य सार्वजनिक क्षेत्रों पर उसके आसपास पेड़ लगाकर सूक्ष्म वन बनाने की बात कही है। ये उनका उद्देश्य है। चौथे प्रश्न की तरफ चले तो ये भी आपका आज के करंट अफेयर में ही है कि ग्लोबल क्लाइमेट ऑब्जर्वेटिव सिस्टम से संबंधित बात करता है। इसके बारे में हम लोगों ने डिटेल से उस करंट अफेयर में चर्चा किया है। तो ये कहता है कि इनमें से सम्मेलन किसके द्वारा किया जाएगा? ऑप्शन है आई यू सी एन के द्वारा, यू एन ई पी के द्वारा या फिर डब्ल्यू एम ओ के द्वारा। जाहिर सा है कि आप लोग डब्ल्यू एम ओ लगाएंगे, लेकिन इसका सही उत्तर है इनमें से कोई नहीं। ये इसमें सम्मिलित हैं पर इनके द्वारा आयोजित नहीं किया गया। मुक्त रूप से आयोजित करने की बात अगर कही जाए तो आयोजित करने वाली जो संस्था है ग्लोबल क्लाइमेट ऑब्जेक्टिव सिस्टम एक सम्मेलन है और इस सम्मेलन की जो मेजबानी कर रहा है मौसम विभाग उपग्रह के द्वारा मेजबानी किया जा रहा है, जिसको ई यू एम जैसा भी कहते हैं, शोषण इसके द्वारा। ग्लोबल क्लाइमेट ऑब्जर्वेटिव सिस्टम उन्नीस सौ बानवे में द्वितीय विश्व जलवायु सम्मेलन के परिणाम के द्वारा इसको स्थापित किया गया था, जिसका मकसद ये था, ये सुनिश्चित करता है कि जलवायु संबंधी जितने भी मुद्दे हैं उन सभी मुद्दों को संशोधित करेगा, उसको अवलोकन करेगा, जानकारी देगा और जितना हो सके उस पर कार्रवाई करने की कोशिश करेगा। ग्लोबल क्लाइमेट ऑब्जर्विंग सिस्टम नाम से ही जैसा कि पता आपको चल रहा है, है ना। तो ये इससे भी प्रश्न आपके एग्जाम में बनेंगे। लास्ट प्रश्न की ओर हम चलते हैं। आपने सुना होगा कि समाचार परस्पर कानूनी सहायता संधि के संबंध में बात करता है। ये कानूनी सहायता संबंधित संधि का संबंध किससे है? चार विकल्प दिए गए हैं। नागरिक उद्देश्यों के लिए प्रभावी हस्तांतरण देशों के बीच परमाणु, एकदम नहीं। होमलैंड सुरक्षा के लिए भारत और अमेरिकी के बीच समझौता, जी नहीं। सार्वजनिक और आपराधिक कानूनों को लागू करने के लिए प्रयास, जानकारी एकत्र करना और आदान प्रदान, ये सही आपका उत्तर है। और नाम से कानूनी सहायता संबंधी कह रहा है तो सीधा सा बात है कि भाई आपराधिक कानून से संबंधित ही बात होगा, तो इसके सी आपके राइट आंसर है। इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं। इसमें आप देख सकते हैं कि यह एक ऐसी व्यवस्था एक के तहत तंत्र था जो अपराध की रोकथाम, दमन, जांच और अभियोजना में औपचारिक सहायता प्रदान करने के लिए एक देश दूसरे देश के बीच में समझौता होता है और उस समझौता के माध्यम से इस तरीके के अपराध रोकने की बात की जाती है। गृह मंत्रालय आपराधिक मामले में परस्पर कानूनी सहायता के लिए अनुरोध निपटाने के लिए भारतीय केंद्रीय प्राधिकरण की भी व्यवस्था की है और अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन के माध्यम से इन चीजों पर, संधियों पर द्विपक्षीय रूप से समझौता किया जाता है। तो ये आपके मुख्य रूप से पांच प्रश्न थे जो आपके एग्जाम में आपके पूछे जाते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर से दूसरे वीडियो में। आप इससे संबंधित करंट अफेयर को जरूर देखें आई बटन में जाकर या फिर प्लेलिस्ट में जाकर। हम डेली आपके लिए करंट अफेयर और आपके MCQ और एडिटोरियल्स आपके सामने लेकर आते हैं। सो थैंक यू मेरे, मिलते हैं फिर से दूसरे वीडियो में।